IPS Divya Tanwar, ये नाम तो आप सभी ने सुना ही होगा। सोशल मीडिया पर ये काफ़ी छाई हुई थी 2023 में भी और 2022 में भी। 2022 में इनको आईपीएस जो था वह मिला था। इसके बाद इन्होंने फिर से जो था वह एग्ज़ाम दिया और इनकी रैंक 105 आई, जिसमें इन्हें आईएएस मिल सकता था, लेकिन नहीं मिला। रीज़न था ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट का इशू। इनकी पिक्चर मैंने लेफ्ट हैंड साइड पर जो है वो लगाई है। वहीं राइट हैंड साइड पर मैंने पूजा खेड़कर की, जिनकी अभी कंट्रोवर्सी चल रही है, उनका पिक्चर लगाया है। और इसी कंट्रोवर्सी के चलते दिव्या तंवर का नाम भी जो है वो लपेटा जा रहा है। क्या है पूरा मामला, चलिए डिस्कस करते हैं। क्या जो दिव्या तंवर है उनका ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट का इशू पूजा खेड़कर के इशू के इशू से सेम है या फिर कहीं ना कहीं कोई संबंध रखता है इस कंट्रोवर्सी को लेकर। देखिए, पहले हम थोड़ा सा दिव्या तंवर जी के बारे में जान लेते हैं। दिव्या तंवर जी जो अभी आईपीएस है, इनका फैमिली बैकग्राउंड थोड़ा सा मैं आपको बता देती हूँ। ये जो है ये मेहरगढ़ जनपद से संबंध रखती हैं। नवोदय विद्यालय से इनके द्वारा स्कूलिंग जो है वो की गई है। घर में इनकी माताजी हैं, भाई बहन हैं, पिताजी इनके नहीं हैं। माता ने मजदूरी करके जो है वो इन्हें पढ़ाया और दिव्या तंवर ने अपनी मेहनत के दम पर UPSC में रैंक प्राप्त की और वो जो है वो आईपीएस बनी। ये देखिए, यहाँ पर दिव्या तंवर की रैंक जो है वो लिखी हुई है। इन्होंने 2022 में 438 रैंक पाई थी। ये सर्विस एलोकेशन के लिस्ट आपके सामने है 2021 की, जहां पर दिव्या ने 438 रैंक पर आईपीएस जो था वह पाया था, यानी कि इन्हें आईपीएस मिल गया था। लेकिन अब आप सोचेंगे कि 438 रैंक पर आईपीएस कैसे मिल गया, तो यहाँ पर आप देखिए कैटेगरी में इन्होंने ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट या ईडब्ल्यूएस का इस्तेमाल जो है वो किया है। अब थोड़ा आगे चलते हैं। फिर से इन्होंने एग्ज़ाम दिया और इन्होंने जो है वो एग्ज़ाम को क्लियर भी किया और इस बार इनका जो रिज़ल्ट था वो पिछले बार से अच्छा आया। इस बार इन्होंने 105 रैंक जो है वो प्राप्त की। यहाँ पर देखिए मैंने 2022 की लिस्ट जो है वो आपके सामने रखी है और 105 रैंक प्राप्त करने के बाद भी ये देखिए, ये एलोकेशन की लिस्ट है 2022 की सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन की। यहाँ पर 105 रैंक देखिए, ये रैंक का कॉलम है। यहाँ पर देखिए 104 के बाद सीधा 106 आ गया, यानी कि 105 रैंक जो है वो इस लिस्ट में मिसिंग रही और इनका, इनको जो है वो आईएएस नहीं मिल पाया। रीज़न मैं आपको बताऊंगी कि इनका आईएएस नहीं मिलने का रीज़न जो था वह क्या था। तो देखिए भाई, जब रिजल्ट आया तो देखा गया इनकी 105 रैंक है, ठीक है। तो भाई 105 रैंक पर अगर ये ईडब्ल्यूएस का इस्तेमाल करती, जो कि इन्होंने किया भी था, ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट अगर ये लगाती तो डेफिनेटली इन्हें आईएएस मिल जाता। लेकिन हुआ क्या कि UPSC ने इनके ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट को रिजेक्ट कर दिया। रीज़न क्या कि हुआ क्या था इनके ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के इशू में, और फिर मैं आपको कंट्रोवर्सी से इनका संबंध बताऊंगी कि ये संबंध रखती भी है या नहीं रखती। तो देखिए भाई, मैंने जो है वो इनके द्वारा जो पिटिशन दायर की गई थी उसकी जो है वो कॉपी आपके सामने रखी है। ये केस ऑफ the petitioner है। तो भाई Divya Tanwar EWS category से ही बिलोंग करती हैं, ठीक है। ये जनरल कैटेगरी के हैं और ये ईडब्ल्यूएस के अंडर आती है, यानी कि इन्होंने जेन्युइन तरीके से जो है वो मेहनत भी की थी, जेन्युइन तरीके से इन्होंने सिलेक्शन भी पाया। लेकिन अब आप सोचिए कि जेन्युइन तरीके से इनका, इनको आईएएस जो है वो नहीं मिल पाया। रीज़न बस इतना सा था कि ये टाइमली ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट सबमिट नहीं कर पाई। एक्चुअल में हुआ क्या था इस पिटीशन से देखिए पता चलता है। तो भाई हुआ क्या था, इनके द्वारा ये कहना है कि भाई काफ़ी इनके द्वारा सीरियस एफर्ट लगाया गया था ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट के लिए कि भाई इन्हें फाइनेंशियल ईयर 2020-2021 का जो है वो ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट प्राप्त हो हो सके। लेकिन हुआ क्या, इस समय पर कोविड नाइन्टीन चल रहा था, हरियाणा में भी सिक्स नाइन ट्वेंटी ट्वेंटी वन तक जो है वो कोविड के इफेक्ट रहे, जिसकी वजह से क्या हुआ, जिसकी वजह से office of the revenue authorities was not functional for general administrative work. तो भाई जो ऑफिस था रेवेन्यू अथॉरिटीज, रेवेन्यू का या रेवेन्यू जो अथॉरिटीज थी वो फंक्शनल नहीं थी जनरल एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क के लिए, और कोविड रिलेटेड वर्क में जो थी वो बिजी थी, जिसकी वजह से हुआ क्या कि इनको ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट टाइमली नहीं मिल पाया। आगे इन्होंने देखिए क्या बोला है, आगे इन्होंने ये भी रीज़न दिया है कि चूंकि इनके पास फाइनेंशियल ईयर का सर्टिफिकेट नहीं था तो इन्होंने क्या किया भाई, जब प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन ये C S E twenty twenty two का क्वालिफाइड की है, उसके बाद जब डेफ, अ, फॉर्म भरा गया तो हुआ क्या, इन्होंने जो पुराना सर्टिफिकेट था 2019 से 2020 वाला ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट वो अपलोड कर दिया। जब मेंस हुआ सितंबर 2022 में और रिजल्ट जो डिक्लेयर हुए थे वो हुए थे छः बारह दो हज़ार बाईस को। पाँच एक दो हज़ार तेईस को क्या हुआ, यूपीएससी की तरफ से एक ईमेल जो है वो इनके ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट को लेकर प्राप्त हुआ कि भाई ये जो सर्टिफिकेट है ये यूपीएससी ने रिजेक्ट कर दिया है, आप जो है वो न्यू फाइनेंशियल ईयर का सर्टिफिकेट सबमिट कीजिए। अब चूंकि इनके पास जो था वह न्यू फाइनेंशियल ईयर का सर्टिफिकेट नहीं था, तब भी इन्होंने क्या किया, दस बाईस दो हज़ार तेईस को इनके द्वारा इंटरव्यू जो है वो अटेंड किया गया और इनके द्वारा प्रोड्यूस किया गया सर्टिफिकेट ईडब्ल्यूएस का 2019-2020 का, साथ ही साथ इनके द्वारा 2021-22 का सर्टिफिकेट भी जो है वो सबमिट किया गया। और चौदह दो दो हज़ार तेईस को इन्होंने एक लेटर भी सबमिट किया ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट के साथ कि किस कारण से जो थी ये सबमिट नहीं कर पाई यूपीएससी को। लेकिन वही यूपीएससी के अकॉर्डिंग तो डेडलाइन निकल चुकी थी। इन्होंने जो है यूपीएससी ने बोला कि आपने डेडलाइन के तहत सर्टिफिकेट जो है वो सबमिट नहीं किया है, इसी वजह से हम इसे मान्यता जो है वो नहीं देंगे। एक्चुअल में हुआ क्या था कि इनके द्वारा ये भी बताया गया कि दस दो दो हज़ार तेईस को इनके द्वारा इंटरव्यू अटेंड किया गया और इंटरव्यू में पार्टिसिपेट दस दो दो हज़ार इनके द्वारा ये भी बताया गया कि दस दो दो हज़ार तेईस को इनके द्वारा इंटरव्यू अटेंड किया गया और इन्होंने ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट फाइनेंशियल ईयर 2019-2020 और फाइनेंशियल ईयर 2021-2022 का जो है वो सबमिट भी किया। इसके बाद चौदह दो दो हज़ार तेईस को इन्होंने एक लेटर भी जो है वो सबमिट किया था इन फाइनेंशियल ईयर के सर्टिफिकेट्स के साथ। लेकिन इनके पास एक मेल आया। कब आया मेल? तीस पाँच दो हज़ार तेईस को इनके पास एक मेल आया जहां पर ये बताया गया यूपीएससी के द्वारा कि इनका कैंडिडेचर जो है वो कन्वर्ट कर दिया गया है जनरल कैटेगरी में फ्रॉम ईडब्ल्यूएस कैटेगरी। इसी वजह से इनके द्वारा ये स्टेट किया गया कि भाई कब, तो 21 जून 2023 को इन्होंने एक रिप्रेजेंटेशन भेजा कि भाई इनका जो ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट है 2020-2021 का, वो जो है वो एक्सेप्ट किया जाए। बट हुआ क्या, एक छः दो हज़ार तेईस को इनके द्वारा जब ये मेल किया गया तो उसके बाद इन्हें कोई रिप्लाई जो है वो यूपीएससी की साइड से नहीं मिला। तो भाई ऐसा है कि यूपीएससी ने इन्हें कोई रिप्लाई नहीं दिया और इनका जो है वो कैंडिडेचर बदल दिया गया ईडब्ल्यूएस से जनरल कैटेगरी में, जिसकी वजह से इन्हें आईएएस नहीं मिल पाया। तो भाई ये था पूरा मामला इनके ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट को लेकर। अब देखिए इनका नाम पूजा खेडकर के साथ क्यों जोड़ा जा रहा है, मैं आपको बताती हूँ। पहली बात तो देखिए, अभी जितने भी आईएएस ऑफिसर हैं सोशल मीडिया पर एक बाढ़ सी आ चुकी है कि भाई लोग जो है वो टारगेट कर रहे हैं जिन्होंने ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट या फिर फिजिकली हैंडीकैप्ड होने का जो है वो दावा किया है। काफ़ी फेमस सोशल मीडिया पर्सनालिटी जो है वो IPS Divya Tanwar रही हैं। इसी वजह से इनका नाम भी जो है वो लपेटा जा रहा है इस कंट्रोवर्सी के अंतर्गत, जब पूजा खेडकर की जो है वो कंट्रोवर्सी हुई है। तो एक साइड पर पूजा खेडकर जैसी महिला आती हैं जिनके पास 100 करोड़ से ज़्यादा की संपत्ति है, फैमिली ग्राउंड काफ़ी। तो एक तरफ पूजा खेडकर जी आती हैं, एक ऐसी महिला जिनके पास बताया जा रहा है कि पूरी फैमिली के पास 100 करोड़ से ज़्यादा की संपत्ति है, 110 एकड़ ज़मीन है, सात फ्लैट हैं, एक हीरानंदानी में इनका फ्लैट है, चार लग्जरी गाड़ियां हैं, सात दुकानें हैं। साथ ही साथ अगर हम बात करें तो इनके पिताजी की दो प्राइवेट फर्म खुद की है और ऑटोमोबाइल सेक्टर में एक फर्म है जिनकी हिस्सेदारी जो है वो इनके पिताजी की रही है। दादाजी भी जो है वो प्रशासनिक अफसर जो है वो रहे हैं। तो कहने का अभिप्राय ये है कि पूजा खेडकर जी जिनके पास 100 करोड़ से ज़्यादा संपत्ति है वो एक तरफ, और दूसरे साइड आती है IPS Divya Tanwar जो कि एक सामान्य बैकग्राउंड से जो है वो संबंध रखती है। छोटा सा इनका घर है, आप देख सकते हैं स्क्रीन पर। ये घर में जो है वो सामान्य से परिवार में ये रहती हैं, माताजी ने मजदूरी करके जो है वो इनको पढ़ाया है। तो यूपीएससी ने बस चूंकि ये ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट टाइम से सबमिट नहीं कर पाई, जबकि ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में आती थी, चूँकि ये टाइम से सबमिट नहीं कर पाई और यूपीएससी ने इनका कैंडिडेचर कैंसिल कर दिया। और वही ये जो पूजा खेडकर है जिनका साफ-साफ दिख रहा था कि भाई ये जो है ना ही ये नॉन क्रीमी लेयर में आती है, तब भी यूपीएससी ने जो है इनका नॉन क्रीमी लेयर का सर्टिफिकेट एक्सेप्ट किया। दूसरा, जो ये फिजिकली हैंडीकैप्ड खुद को बताती है, जो इनके द्वारा गलत सर्टिफिकेट यूपीएससी को सबमिट किए गए, यूपीएससी ने हालांकि उसे रिजेक्ट कर दिया है, लेकिन तब भी ये जो थी पूजा खेडकर जी ये प्रोबेशन पे रही थी। तो यही बात जो है वो यूपीएससी पर काफ़ी बड़ा सवाल जो है वो उठाती है कि कैसे इनका ओबीसी का नॉन क्रीमी लेयर का जो सर्टिफिकेट है उसे UPSC के द्वारा एक्सेप्ट कर लिया गया है। तो तो भाई कहने का अभिप्राय बस इतना सा था ये वीडियो बनाने का कि जो दिव्या तंवर पर वीडियो बनाए जा रहे हैं EWS Certificate को लेकर, तो मैं आपको बताना चाहती हूँ कि जो दिव्या तंवर का केस है या इशू है, ये पूजा खेड़कर के कंट्रोवर्सी से कहीं से भी संबंध नहीं रखता है। पूजा ये दिव्या तंवर का जो EWS का इशू है ये बिल्कुल अलग है पूजा खेड़कर के कंट्रोवर्सी से। ये दिव्या तंवर जेन्युइन कैंडिडेट हैं जिन्होंने अपनी मेहनत के दम पर UPSC को क्लियर किया। वहीं पूजा खेड़कर जो है वो साफ-साफ फ्रॉड है। तो आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.